जैसे कि अप लेटेस्ट वेकेंसी के बारे में हम आपको अपडेट प्रवाइड कर आते हैं तो आज के यो टोप वेकेंसी हैं पहले अपन बात करेंगे इंडिया पोस्ट ओफिस की उसके बाद में और भी बहुत सारी वेकेंसी हैं जिनके application form आपके online available है जिनके आप आवेडन कर सकते हैं जिसके में आपको सब कुछ बताऊंगे क्या है क्या है क्या last date है किस तरह साप अप्लाई कर सकते हैं क्या है सारी information आपको मिल जागी इस वीडियो में तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिए हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको डेली ऐसी अपडिर आप तक पहुंचती रहें तो फर्स जो इंडिया पॉस्स में जो एकेंसी निकाली गई है तैन थाउजन के आपको सब्सक्राइब कर सकते हैं तो जो बी कंडिडेट इंट्रेस्टेड है वहां जाके स्टीट वाइस आप वहां पर आवेदन कर सकते हैं बिहार पोस्स सक्थी आपकी 25 सब्सक्राइब आपकी 35 वेकैंसी पोस्ते शॉर्टिण अस्ट्रेंट और अपक्ड़ेइंगे तो वहां पर आपको डार्यक्ली यिलिंगे जिस भी यह बिलॉन करते हैं जहां से आप आवेदन करना चाहते हैं वहां पर आपकी आसाम पोस्टल सरक्ल में वो है 928 GDS ब्रांच पोस्ट मास्टर और असेश्टिंग ब्रांच और अधर बहुत सरी वेकेंसी जिसके लिए आप आधे दिन कर सकते हैं तो इसके लाग जटे आपकी 19 अपरेल ग्रामें डाग सेवक GDS जो तमील नाडू में पोस्ट निकले उसमें 20 अपरेल है तो आपको स्टेट वाइस जो एक आपको जो लिंक मिल जाएंगे ओफिशल जो इस इंडिया पोस्ट के ओफिशल वेबसाइट है एक नेक्स आपकी इसकी जो तमील आडू के जो स्टाफ का ड्राइवर की जो पोस्ट है उसमें दो वेकेंसी इसके लिए कर सकते हैं नेक से तैलंग आना पोस्ट ओफिस में तीस मार्च आपके लाज़ देट है तीन पोस्ट है स्टाफ का ड्राइवर की यह वेकेंसी जो की पोस्टल सरकल में निकाली गई मतले इंडिया पोस्ट के दौरा निकाली गई स्टेट वाइस टोटल दस अजार के आसव जिसके लिए आपको अगर्स कर सकते हैं बीस मार्स इसका नोटिफिकेशन जारी हो गया है एक्जाम आपका 28 जून को हने वाला है बात करते हैं इसका कॉंप्लीट नोटिफिकेशन लास्ट जो आपके रिसिफ्ट अप्लिकेशन फोर्म में 16 अप्रेल तक आप आप आपके कर सकते हैं बात करते हैं इसका नोटिफिकेशन की ठीक है तो 16 अप्रेल आस्ट इसकी आप कौन-कौन आविदन कर सकता है किस तरह से इसकी डिटेल से में आपको बदा देती हूं ओनलाइन अप्लिकेशन कैन वी फिल अप्टू 16 अपरिल 18 जो आपकी 16 अपरिल तक आप इसक सकते हैं अब बात करते हैं इसका eligibility criteria अन चुकिता क्राइब कर सकते हैं अब बात करते हैं को अशुछै क क्ठास जो उसके वादिटर सकता हैं और बी पाले मात करते हैं पहले andagement Hind की ग्रूप A की 50 वेकेंशी है थीक है इस नेक्स्ट आपकी जो एकेंशी है इसमें एक और वेकेंशी निकाली इसके बारे में आपको बताऊंगी इसमें जो रखी के 21 तो 32 एस सउसाने की 80 ौनो पत्रस आपको बनेशान घ्रकाली जो करेंशी इसमेंशी करte सुझे कर दिसमिर निकाली नाइप इसकेंशी है जी ज्यान अचाना वंसान थे सुफटी नाजर दू झाल yesad तो इंडिया विफोर 1st January 1962 से पहले जो हैं उनके उसके लिए यह लोग होंगे इसकी पोश्ट के लिए ठीक है ग्रेजिशन होना चाहिए आपका सेम जो फिल्ड है उसी में होना चाहिए इसमें बता रखी है और एक और है जिसकी बता रहे हैं इसकी बता रहे हैं उसका भी अलग से इसमें क्राटरिया दे रखा है पहले बाद कर लातर इसमें जो मास्ट्र डिगरी आपके पास रहने चाहिए जियोलोजिस्ट ग्रुप A के लिए अगर आप एपलाई करना चाहते हैं तो ठीक है तो रिलेटिव फिल्ड में ही आपकी मास्ट्र डिगरी होने चाहिए तब भी आप इसे के लिए अवेधन कर सकते हैं जैसे चाहले की में सी नाडन टिक से पास अप्लिकेशन फॉर्म अविलेबल रहेंगे आप 16 तरीक तक आप अप्लाई कर सकते हैं इसके ओफिचल वेबसेट है इसके अलाव आपको जो सारे डिटेल है किस तरह से आपको एक्जाम पेटर रहने वाला क्या सिलेबस रहने वाला है यह सारे डिटेल आपको अप्लिकेशन फॉर्म से शुरू हो चुके हैं 16 अपरेल तक आप इसके लिए आवेधन कर सकते हैं एप्लाई करना पड़ेगा फोर्टो वगरे जो अप्लोड करना पड़ेगी और इसमें जो आपका रिटन एक्जाम होगा उसके बाद इंटर्वी और पस्नीटेस्ट होग नेक्स है इंडियन एकोनमिस की जो पोस निकली उसके लिए इसका भी आपका एफ्लिक्शन वहम भीस माँ से शुरू है और आपके जो लाज रेट है इसमें भी आपको सीम ग्रेजिवेशन होना चाहिए बवही 16 तारिक स्की लाज रेट है एजुकेशन कौलिफिकेशन के बारे बात कर लेते हैं कितना जो एजुकेशन कौलिफिकेशन वेकर है आपका तो ग्रेजूएशन पॉस्ट्रेशन इन एकॉमिक्स में अगर मंचर डिग्री करें रखेंज या अपने समा प्रशोय जों से विजक्ष्टों इसके लिए अधार्न कर सकते मिनिमिम्म कॉलिफिच्छन आपकी Master degree in economics ठीक है फीस जो आपकी इसमें फीस वगर है इसमें एक और क्राइटरियर देगा फीजिकल स्टेग्नर्ड भी इसमें आपका मेश होना चाहिए जो आई अगर आप इकोनोमिक सर्विसेज के लिए अपलाई कर रहे हैं तो ठीक है आविदन करना है आपकी आपकी एज लिमिट के बारे आपको बता देती हूं आपकी ट्वंटीवन तू थर्टी यह से थर्टी यह मैक्सिमम एज लिए है इसमें फर्स अगर 2019 की आपकी जो है इसमें जो रिजर्व केटेगर पोस उसमें वेकंस नहीं क्या दे रहा है लास्ट देट आपकी 16 ऑरलना आज की आविदन कर सकते हैं दस अजार के आसपास जो टीचेंग्स की वेकंसी आने वाली ही वो जल्दी इसके प्लेकेशन फॉर्म शुरू हो और देली अदिनेस सेवा चैन बोर्ड के द्वारा तो यह अप्लिकेशन आये अभी तक इसका अप्लिकेशन फॉर्म जल्दी शुरू होगा तो यह मतलब कि इसी week में आपका application form शुरू हो सकता है ऐसा इसमें बताया गए इसी news आई है तो यह upcoming vacancies है अब यूपी PCL में जो वेकंसी निकाली गए 4102 पोस्ट है जिसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं इसका application form आपका upenergy.in पे available है इसमें जो वेकंसी निकली है वायर में इलेक्र से अगर आपने डिप्लमा कर रहा है relevant trade में तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं इसमें आपका computer का घ्यान होना चाहिए और basic skill test आपका होगा इसमें maximum age आपकी 40 साल है 18-40 साल वाले इसमें आवेदन कर सकते हैं category वाइस आपको ease में relaxation दिया जाएगा application fees आपकी है आपका डिप्लोमा होना चाहिए ठीक है आपका online examination होने वाला है उसके बाद ने आपका जो कम skill test भी होगा relevant rate से 4102 पोसे इसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं नेक्स अपनी vacancies हैं BSF में इसकी जो vacancies निकाली गई है हैं BSF में इसकी लाज डेट आपकी December तक है ठीक है इसकी में बता देते हूं आपको जो टोटल पोस्ट निकाली गई है सब्सक्राइब तक आप जो है कैन अप्लाइब तिल 31 दिसंबर 31 दिसंबर 29 तक इसका अप्लिकेशन फोर्म आपका अवेलेबल रहेगा जिसके लिए आपको जाना पड़ेगा इसकी ओफिशिल वेबसाइट पे सब्सक्राइब कर सकते हैं अब बात करते हैं तो आपको डेप्यूटेशन जो है किस तरह से आपको जो है आपको बस इसमें experience होना चाहिए experience holders के लिए आवेदन कर सकते हैं और जो अभी है इसी फिल्ड में है जो कि जिस पोस्ट पे है जिसके उनके पास experience होना चाहिए फ्लाइं का निकाले गए है यह निकाले गए इस फिल्ड में हैं अनकाली वेकेंसियस बिटाल्य कोई तो अभी आपका पी पेले ड़केंसियस Gimme में जो है और चाहिए खम ऐसária करा के मैं दोनके वल्केंसियं निकाली गई यह तो जो इस फील्ड में हैं अल्रेडि कौन कौन सी विकेंसी निकाली गई है वह अपने पहले डिसकस कर ली कि आप किस तरह आवेदन कर सकते हैं पोस्टल में दस अजार क्यास विकेंसी है वह मैंने आपको बताती है आपको जाना पड़ेगा इंडिया पोस्ट की ओफिशिल वेबसेट पर और महां से आपको अच्छाफ नर्स की टोटल पोस्ट है 362 और एक और वेकेंसी से 12 पोस्ट निकाली इसमें जो वेकेंसी निकाली वह आपकी प्रिंसिपल की एक है लेक्चिरर की तरीन है और क्लिनिकल ट्यूटर की आपकी बारह वेकेंसी तो इसमें आपका क्या होना चाहिए वर्क एक्सप प्रिंस्पल लेक्शल उसमें आपका में सी नर्सी होना चाहिए और आपको एक्सपीनिस होना चाहिए तो आप इसके लिए आएदन कर सकते हैं स्टाफ नर्स की बात कहते हैं 362 जो पोस्ट निकले सेवं लेवल की जो स्टाफ नर्स ग्रेड एक की वेकेंसी निकाली गी है इसमें आपका स्पोर्स कोटागी भी है उनके लिए 14 पॉस्ट है ठीक है तो यह अलग से भी इसका रिजर्वेशन दिया गया है अब आपके पास आती है एलिजिबिलिटी क्राइटिरिय के बाद तो बी एसी नर्सिंग होना चाहिए आपके पास चार साल का कोर्स या फिर बी इसमें आपके थर्टी फाइफ इस और आमचेशन आप के बीजिटी करण बाद करते पास पांचेशन आरा पी रांचि तोड़ बैस नर्स पॉरी अपर नोगव टोटील करने रखेज पडंडार को है पोडाप करक्याय। यह हमारे ऐसो छेटील पाहई वालों को जडील राप Kना प्रीमिकिसर रिंट्ट दॉटील लेहां प्रप्रेशपे जन्रीलम और एस को भ सांध इस साखेज आपको रिम्स रांची.org पर सारे डिटेल मिल जाएगी इसका तो सेकेंड वाला लिंक मिलेगा आपको यह वह अप्लिकेशन विद कंप्लीट बाइटा आर इन्वाटेट तो फिलिंग अप अंडर स्टाफनर्स ग्रेडी इसमें आपको नोटिफिकेशन का पूरा फोर्मेट म मुझे कमेंज कीजिए आप पूछ सकते हैं इसी तरह की अपडेश हम आपको डेली पहुंचाते रहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कोई